Hello and welcome to PYQpedia. तो फाइनली ATC की जो वैकेंसी आई थी eight two thousand twenty two advertisement number, उसकी जो रिज़ल्ट आ चुकी है और जो 21 फरवरी 2023 को पेपर हुई थी उसकी रिज़ल्ट आ चुकी है। अब क्या है कि आप में से कुछ होंगे जिनका सिलेक्शन हो गया होगा, तो जिनका सिलेक्शन हो गया उनको बहुत बहुत बधाई। वॉइस टेस्ट और उनको psychoactive substances, testing for psychoactive substances का के लिए बुलाया गया है, ठीक है। और इसमें आप एक चीज़ देख सकते हो कि जो टोटल वैकेंसी टोटल इन्होंने निकाली है लिस्ट, वो आपको 110 इधर है, 175 लोग इसमें हैं, इस लिस्ट इधर है, 110 यहाँ है और 170 पीपल 5 पीपल इसमें है और आपको इधर आप देख सकते हैं 50 19 पीपल इसमें है। तो टोटल जो इन्होंने बुलाया है वो 110 plus 175 plus 175 plus 19, that's means total 479 लोगों को मात्र बुलाया है। ये डेढ़ गुना भी नहीं है। और हमारी जो वैकेंसी थी वो कितनी थी, 356 की थी। तो आज आपको क्या है, एलेवेंथ ऑफ अप्रैल है, एलेवेंथ ऑफ अप्रैल, और एलेवेंथ ऑफ अप्रैल को आप वैकेंसी रिजल्ट फाइनल आ गई, ठीक है। इसकी एग्ज़ाम आप देख रह सकते हो कि एग्ज़ाम जो इसकी हुई थी वो कब हुई थी, 21 फरवरी 2023 को हुई थी, ओके। और इसकी आपको रिजल्ट आ गई। और अगर आपको एक चीज़ मैं ये बता दूं कि आप कटअप देख रहे हो 94.755 जनरल की है, यूआर की 90.836 से ईडब्ल्यूएस की है, 91 ओबीसी की है, शेड्यूल कास्ट की 86 है, एसटी की 82 है, पीडब्ल्यूडी की 68.17167 है। अब जिनका सिलेक्शन हो गया है उनको तो बहुत बहुत बधाइयाँ, और वो आप तैयार की तैयारी कीजिए वॉइस टेस्ट के लिए। इसके लिए भी हम आपको वीडियो बनाएंगे कि आप इसकी कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। और जनरली इसमें प्रॉब्लम होती नहीं है, हो ही जाती है सबकी। अब आप सोच लीजिए ना कि 479 लोगों को बुलाया है इन्होंने, 356 है, ठीक है, ठीक 356 वैकेंसी है। तो अगर आप बात करते हो इसमें तो टोटल वन एक सौ तेईस लोगों को ज़्यादा बुलाया है। तो इसमें कुछ लोग ऐसे होंगे जिनकी सिलेक्शन हो गई होगी, और ये सेकेंड लिस्ट भी निकालती है, ठीक है। तो इसमें अगर आप टेस्ट में क्वालिफाई कर गए, जो वॉइस टेस्ट है और testing for psychoactive substances है, तो फिर सेकेंड लिस्ट भी निकलती है। तो मैक्सिमम चांसेज हैं कि हो जाती है इसमें, सबको लगभग हो ही जाती है, ठीक है। अब जिनका नहीं हुआ है, तो अब आपको जिनका नहीं हुआ है उनको बहुत ज़्यादा दुखी होने की बात नहीं, क्योंकि ATC कंटिन्यू वैकेंसी ला रही है और आने वाले समय में वैकेंसी आएगी और इस साल भी वैकेंसी आने वाली है। अब ये है कि बहुत सारे लोगों का ये था कि कब वैकेंसी आएगी, कब वैकेंसी आएगी। तो मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाई थी, ठीक है, उस वीडियो में मैंने सारी चीज़ें बताई थी और आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने 95 के आसपास कटअफ है, 90 है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि जो मैंने पहले इससे पहले वीडियो बनाई थी उसमें मैंने क्या बोली थी और क्या वही बात हो रही है या नहीं हो रही है, ओके। सो सी, ये वीडियो मैंने बनाई थी AAI ATC 2013 expected cut off, result date, new vacancy update, ठीक है। तो इसमें मैंने आपको लिखा था कि 2023 में, ठीक है, 356 वैकेंसी है और एक्सपेक्टेड कट ऑफ 95 प्लस माइनस 2। आप देख लीजिए कट ऑफ इसी रेंज में है, 94 गया है 95 के आसपास में, तो ये आपको कट ऑफ इसी रेंज में है, ठीक है। इसके बाद मैंने आपको बताया था कि अप्रैल में आपका ये रिजल्ट आ जाएगा, डिक्लेयर्ड बाय अप्रैल, तो अप्रैल में रिजल्ट आ गया, ठीक है। मैंने आपको इसमें यह भी बताया था कि 20 और इक्कीस फरवरी, इक्कीस फरवरी को पेपर हुई थी, अप्रैल में आपका रिजल्ट आएगा और फाइनल रिजल्ट आपको मई में आ जाएगा, ठीक है, ये मैंने आपको बताई थी। अब हम लोग ये भी वहाँ पे कंपेयर किए थे कि जो ATC है वो दो दो हज़ार बाईस की जो वैकेंसी निकली थी वो 15 जून 2022 को वैकेंसी आई थी और 28 नवंबर 2022 को ये इन्होंने फाइनल लिस्ट दे दी थी, मतलब 5 महीने 13 दिन में इन्होंने फाइनल लिस्ट दे दी थी, ठीक है। तो मैंने ये कहा था कि अगला जो वैकेंसी आएगा, अगली जो वैकेंसी आने वाली है वो आपको कब आएगी, ये भी मैंने बताई थी। अब आपको मैं दिखा देता हूँ। तो ये वीडियो में जो मैंने कट ऑफ का ये किया था वो एकदम सही निकला, रिजल्ट का भी मैंने जो बोला था वो सही निकला। अब आपको, अब इसमें आप ये देख सकते हो, सी दिस इज ओके। अब आप ये देख रहे हो, मैंने कहा था कि ये तो हो गई, ठीक है ना। अब मैंने ये कहा था कि आपकी जो अगली वैकेंसी मई में ये फाइनल हो जाएगी 356 वाली, क्योंकि आप देख लीजिए दिसंबर 2022 में वैकेंसी आई थी 8 2022, 20 जनवरी तक इसकी डेट थी और 21 फरवरी को इसकी एग्ज़ाम हुई थी, ठीक है। और अप्रैल में मैंने कहा था कि आपको ये अप्रैल में ये आपको रिजल्ट देगी और मई में इसका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। आप देख लेना मई में इसकी फाइनल रिजल्ट आने जा रही है और जैसे ही फाइनल रिजल्ट आ जाएगी तो जून 2023 में, जून 2023 में न्यू वैकेंसी आने की संभावना है। जून 2023 में जो वैकेंसी आएगी वो भी by the end of this year दिसंबर 2023 तक वो वैकेंसी कंप्लीट हो जाएगी। ये मैंने पहले वीडियो में बता दिया था और मैं आज भी यही बता रहा हूँ कि जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है उनको ज़्यादा सोचना नहीं है। आप क्या करो, आप जो पहली सबसे पहली चीज़ जो करो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करो, इससे आपको आइडिया लग जाएगा किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। 2015 से लेकर 2023 के सारे क्वेश्चन आप सॉल्व करो, ठीक है। जून 2023 में आपके लिए वैकेंसी आएगी, ठीक है, आपके लिए अपॉर्चुनिटी आएगी, बट ये नहीं है कि आप जब वैकेंसी आएगी तब प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे, ठीक है ना। इसी कारण से सिलेक्शन में प्रॉब्लम होती है। आप आज से शुरू कर दो ना, आपका नहीं हुआ कोई दिक्कत नहीं है, अगली वैकेंसी अगले में हो जाएगी, ठीक है ना। जिनका हो गया वो तो आप प्रिपरेशन कीजिए अगले स्टेज के लिए, जिनका नहीं हुआ वो अभी से लग जाइए, ठीक है। जून 2023 में ये वैकेंसी आने की पूरी संभावना है और इसकी भी जो होगी दिसंबर 2023 होते होते तक ये भी रिक्रूटमेंट जो अगली वैकेंसी आने वाली है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। मीन्स इस ईयर आपकी वैकेंसी एक आने वाली है, मई में आपका इसका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। क्लियर? तो अभी अप्रैल चल रहा है, इट्स एलेवेंथ ऑफ अप्रैल, तो आप अभी से अगर तैयारी स्टार्ट कर देंगे तो जून 2023 में जो वैकेंसी आएगी उसके लिए आप बहुत अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर सकते हो। एनसीईआरटी आप कर सकते हो, एनसीईआरटी ट्वेल्थ पे ज़्यादा फोकस करो। आप टॉपिक वाइज जिस पे क्वेश्चन पूछ रहा है उसके एनसीईआरटी में वो टॉपिक देख करके आप उसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। फॉर्मूलाज करो, है ना, प्रीवियस ईयर को सॉल्व करो।
ये नहीं सोचना है कि इस बार नहीं हुआ, एक नंबर या दो नंबर सिलेक्शन नहीं हुई, नहीं हुई, आगे की सोचनी है, ठीक है। अब आपको मैं ये बताता हूँ, ये जो कट ऑफ कम गई है, ठीक है ना, उसका सबसे बड़ा कारण है, सबसे बड़ा जो इसका कारण ये है कि आपको पेपर आप अगर देख देखोगे 2023 की मैंने भी सॉल्व की है, 2023, 2015 से लेकर के 2023 की एक एक physics एंड mathematics के क्वेश्चन हमने सॉल्व की है। और अब अब हम लोग एप्टीट्यूड के भी जितने भी क्वेश्चन है 2015 से लेकर के 2023 तक का वो भी हम लोग सॉल्व करेंगे आगे। और इन फ्यूचर जो वैकेंसी आएगी उसके लिए हम लोग टॉपिक वाइज जो है वो कोर्स भी लॉन्च करेंगे टॉपिक वाइज, जिसमें कि आप लोग टॉपिक वाइज पढ़ पाएंगे, ठीक है ना। उसमें जो उस पर हर टॉपिक पे जो जो PREVIOUS YEAR QUESTION है या कुछ एमसीक्यू जो संभावित क्वेश्चन होंगे वो करेंगे। आप देख लीजिए कटअप बहुत हाई नहीं जा रही है, ठीक है, बिलो हंड्रेड है। इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि रेगुलर वैकेंसी आ रही है, और रेगुलर वैकेंसी आ रही है तो क्या हो रहा है कि लोग सिलेक्शन हो रही है। अभी आप सोच लो कि दिसंबर में ही सिलेक्शन, दिसंबर में फाइनल लिस्ट आई थी, नवंबर में, नवंबर में फाइनल लिस्ट आई थी, दिसंबर में वैकेंसी आ गई। अब अप्रैल मई में वैकें मई में फाइनल लिस्ट आएगी ये वैकेंसी की तीन सौ छप्पन सीटों के लिए, फिर आपको जून में वैकेंसी आ जाएगी, ठीक है। तो आप इसके लिए तैयार रहो और अगली वैकेंसी आ रही है। बहुत सारे लोग कमेंट्स करते हैं कि वैकेंसी क्या सत्ताईस में आएगी। देखो, जब तक एक रिक्रूटमेंट ख़त्म नहीं होती तब तक दूसरी वैकेंसी नहीं आती है। तो बेटर है कि आप ही शोक नहीं मनाने का समय है कि अब मेरा नहीं हुआ, हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ तो आप अगले एग्जाम के लिए तैयारी करो। अगले एग्जाम मतलब कि अगर आपको ATC ही करनी है तो आप तैयारी करो, जून में मोस्ट प्रोबेबली ये रिक्रूटमेंट आने जा रही है। ओके, सो और जिनका इसमें हो गया है उनके वॉइस टेस्ट के लिए हम लोग एक पर्टिकुलर वीडियो बनाएंगे। और प्रीवियस ईयर जितने भी क्वेश्चन हैं, प्रीवियस ईयर 2015 से लेकर के 2023 तक की ये आपको प्लेलिस्ट है, उसमें आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे ये सारी सॉल्व की हुई है। और वहाँ पे आप पहले PREVIOUS YEAR QUESTION सॉल्व करो, उसके नोट्स बनाओ, देन फिर आपके पास जो जो टॉपिक पे ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं उसमें एनसीईआरटी से जा करके एक बार पढ़ लो। वैसे हम लोग एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के एक लेक्चर सीरीज चलाएंगे, ठीक है, जिसमें हम लोग इंपॉर्टेंट टॉपिक और उस पर जो भी PREVIOUS YEAR QUESTION पूछे हैं वो करेंगे। बाकी आप सबसे पहले PREVIOUS YEAR QUESTION सॉल्व करो। आप देखना कि बहुत सारे टाइप, बहुत सारे क्वेश्चन जो है सो उसी पैटर्न पे आते हैं, वो रिपीट करते हैं। Okay, so thanks for watching और don't be sad, prepare for the next. Okay, so thanks for watching.